गरूर पुरान में पुन्य कर्मों के लाब और मोक्ष की प्राप्थी का विस्तरित वर्णम मिलता है इस ग्रंत के अनुसार हमारे अच्छे कर्म न केबल हमें इस जीवन में सुख और सम्रिद्धी प्रदान करते हैं गरूर पुरान के अनुसार पुन्य कर्मों के लाब और मोक्ष की प्राप्थी के बारे में विस्तार से जानेंगे पुन्य कर्मों के प्रकार गरूर पुरान के अनुसार, पुन्य कर्म विभिन प्रकार के होते हैं, जो हमारे जीवन को सकारात्मक और सम्रिद्ध बनाते हैं इन में से कुछ प्रमुख पुन्य कर्म इस प्रकार है दान, चैरिटी जरूरत मंदों को दान देना सबसे बड़ा पुन्य माना जाता है इसमें अन्न, वस्क्रक, धन और शिक्षा का दान प्रमुख है सेवा, सर्विस दूसरों की सेवा करना, चाहे बहशारिरिक हो या मान से पुन्य कर्मों में शामिल है विद्धों, रोगियों और गरीबों की सेवा करना विशेश पुन्य का कार्य है सत्य, टूथफुलनेस, सत्य बोलना और अपने जीवन में सत्य का पालन करना भी पुन्य कर्म है सत्य के मार्ग पर चलने से जीवन में शांती और सम्रिध्धि आदी है अहिंसा, नौन वाइलेंस अहिंसा का पालन करना, किसी भी जीव को हानी न पहुचाना पुन्य कर्मों में शामिल है यह जीवन में शांती और सभाब ना लाता है भक्ती, देबोशन भगवान की भक्ती और पूजा करना, धार में अनुष्थानों का पालन करना और पवित्र ग्रंथों का अध्ययन करना भी पुन्य कर्म है पुन्य कर्मों के लाप गरूर पुराण में पुन्य कर्मों के अनेक लाप बताए गए है इन लाभों में भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक सुख शामिल है कुछ प्रमुख लाभ इस प्रकार है स्वर्ग की प्राप्ति उन्हे कर्म करने वाले व्यक्ति को मृत्यू के बाद स्वर्ग की प्राप्ति होती है जहां उसे अध्गुत सुख सुविधाय मिलती है स्वर्ग में देवताओं का सानिध्य और अपार आनन प्राप्थ होता है सुख और समरिधी उन्हे कर्म करने से जीवन में सुख और समरिधी आती है व्यक्ति को शांती, संतोष और मानसिक शांती प्राप्थ होती है मन में शांती और संतोश का अनुभव होता है। व्यक्ति को अपने जीवन में स्थिर्ता और संतुलन मिलता है, जिससे वह हर परिस्थिती में खुश रह सकता है। मोक्ष की प्राप्ति गरूर पुरान के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति सबसे बड़ा पुन्य फल है मोक्ष का अर्थ है जन्म और नित्यो के चक्र से मुक्ति पाना और भगवान के सानिध्य में स्थान प्राप्त करना मोक्ष की प्राप्ति के लिए व्यक्ति को अपने जीवन में पुने कर्म करने चाहिए और अपने मन, बजन और कर्म को शुद्ध रखना चाहिए मोक्ष की प्राप्ति के लिए निमलेखित मार्ग बताए गए है भक्ति मार्ग भगवान की भक्ति करना, उनकी उजा और ध्यान करना, मोक्ष प्राप्ति का सबसे सरल और प्रभावी मार्ग है भक्ति के माध्यम से व्यक्ति भगवान के सानिध्य में स्थान प्राप्त कर सकता है ज्यान मार्ग, आत्म ज्यान और ब्रहम ज्यान प्राप्त करना भी मोक्ष का मार्ग है व्यक्ति को अपने आत्मा के वास्तविक स्वरूग को पहचानना और माया से मुक्ष होना आवशक है कर्म मार्ग निश्टान कर्म करना बिना फल की इच्छा के अपने कर्टवियों का पालन करना भी मोक्ष प्राप्ति का मार्ग है इस मार्ग पर चलकर व्यक्ति अपने कर्मों के बंधन से मुक्षो सकता है योग मार्ग योग और धान के माध्यन से मन को शुद्ध और स्थिर करना भी मोक्ष प्राप्टी का मार्ग है योग के माध्यन से व्यक्ति अपने आत्मा को परमात्मा से जोड सकता है निश्कर्ष धन्यवाद